दीपों के तुहार दिपावली में मिट्टी का दिया का काफी महत्व है लेकिन क्या आप जानते हैं इस दिया के साथ मिट्टी के पांच अन्य समान भी खरीदे जाते हैं जिसका महत्व दिपावली और लक्षमी पूजा में काफी अहम है इन पांच समानों में शामिल है मिट पूजान समागरी के शाथ मालक्षमे के सामने रखा जाता है। मालक्षमे को परशाद और पित किया जाता है। पूजा के दोरान एक मिट्टी का बना छोटा चुला भी रखा जाता है। यह भी सम्रिधी का प्रतीक है। चुकि धार्मिकन स्थानों में मिट्टी के चुले पर बने परशाद को ही भगवान को अरपित किया जाता है। इन पांच समानों में मिट्टी के हाथी की विखरदारी होती है। अक्सर इस मिट्टी के हाथी का प्रियोग दिपावली के बाद आने वाले छट महापर्व में कोशी के दोरान किया जाता है। लेकिन खरिदारी इसकी दिपावली के दोरान ही होती है। गुपालगंज के हजियापुर में मिट्टी के ये समान बना रहे कारिगर रामाजी पणित बताते हैं कि पचकुलिया, जात, चुल्हा, घंटी और हाथी ये सभी पाथ समान महत 100 रुपे में मिल जाते हैं। लेकिन नए जमाने के लोग इससे परहेज कर रहे हैं। लेकिन समाजीक परंपरा को सहेजने के सोच रखने वाले लोग आज भी इन समानों के खरड़ारी करते हैं और पूजन के दौरान इससे सामिल करते हैं। इन पाथ समानों की पहचान करा रहे हैं कारिगर रामजी पणि , इसे पूज्ञा के समय के लगता है यह जो है उड़िवह है संब्सक्राइब यह लगता है उसके बाद यह जात लगता है इस पूजे में लगता है बच्चा सब खिलते हैं लाउना है सब दिवाली में लगता है यह सेटे लगता है पूरा सेट कितना का पोड़ जाएगा लोकल इटीन के लिए गुपाल गंसिस्रवन कुमार की रिपोर्ट